प्रियमित्रों शंक दोनी जो है पुजा में शुभलाती शमुद्र मन्थन से प्राप्त चवदा रत्मों में से एक शंक का धार्मिक और औस धीये महत्तो भी है कहते हैं कि जिस घर में नीमित रूप से शंक बजाया जाता है वहां शकारात्मक उर्जा का बाश होता है शमुद्र मन्थन से उत्पन रत्नों से एक शंक को विजय समर्दी, सुख बैभब, शांती, यस, किर्ती और मालक्षमी का प्रतीक माना जाता है शंक भगबान विश्नु को समर्पित कर दिया गया है इसलिए लक्षमी विश्नु की पूजा में शंक द्वनी अनिबार्ज माननी जाती है विश्नु पुरान के अनुसार मालक्षमी शमुद्र के राजा की पुत्री है और शंक उनके सवतेले भाई हैं शंक को नाद का प्रतीक माना गया है इसलिए हमारे यहां जुद्ध के आराम्व और अंत में शंक दोनी का प्रियोक किया जाता है धार्मी की मानता है कि शंख से सभी सत्रों का ना सोजाता है इसलिए मंगलकारी शंख को आधी यनाधी काल से धार्मी का नुष्ठान और यग प्रियोजनों में सामी किया जाता रहा है कहते हैं कि प्राता और सायंकाल में जब सुर्ज की किरने निस्तेज हो जाती है तब शंख धोनी से न सिर्फ आसपास का संपुर्ण बातावरन शुद्ध होता है बलकि इसके प्रभाब से पाप नस्ठ होकर पुन्य शक्ति में बिर्दी होती है माना जाता है कि संख की धोनी जहां तक जाती है वहां तक के किटानों का ना सोजाता है कई अर्थों में संख कितने ही रोगों को दूर करने वाला महा अश्दी वी है जिसका व्योग अपने देश में आयरुवेदिक दवाई के रुप में पुरातन काल से किया जाता है संक में जल भर कर देवस्थान में रखने और इसे घर में छी रखने से बातावरन सुद्ध होता है जिस घर में संक धोनी की जाती है वहाँ कोई व्याधिक रस्त नहीं होता है और विपतियां दूर रहती है संक के बल भगवान भोलेनाथ की पूजा में बरजित है क्यों बढ़ जित है एसल में सीब जी ने लोको धार के लिए संख चूर का बदि किया था इस कारण संख का जल सीब जी की पुजा में निशेद बताया जाता है तेकिन सीब जी को छोर कर सभी देवताओं पर संख से जल अरपित किया जा सकता है शंख मूलतह तीन प्रकार के होते हैं बामाबर्ती दक्षिनाबर्ती और मध्याबर्ती और तीनों का अलग-अलग महत्व शास्त्रों में बरनित है स्री कृष्ण के पास पांच जन्य जुदिष्ठिर के पास अनंत अनंत विजय और अरजुन के पास देवदत भीम के पास पुंडक नकुल के पास शुगोस और शहदेव के पास मही पुसपक शंख था जिसकी सक्ति अलग-अलग थी विश्ण के प्रियमाह पुर्शत्तम मास में संख का महत्व दुगूना हो जाता है कहा तो यह भी जाता है कि संख ध्वनी करने बाला मिर्तु उप्रांत विश्णू लोग में परमपद पाता है तो बोलिए जैस्री हरी विश्णू